नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। भारतीय क्रिकेट टीम ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सिडनी टेस्ट मैच के पांचवें दिन दमदार बल्लेबाजी का परिचय देते हुए मैच को ड्रॉ करवा लिया। ये मैच ऑस्ट्रेलियाई टीम के गाल पर जैसे एक जोरदार तमाचा था, क्योंकि चौथे दिन के बाद ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान रिकी पॉन्टिंग ने भविष्यवाणी की थी कि टीम इंडिया दूसरी पारी में 200 रन भी नहीं बना पाएगी। इस मैच में भारतीय बल्लेबाज Hanuma Vihari ने चोट के बाद भी तकरीबन चार घंटे तक बल्लेबाजी की और ऑस्ट्रेलिया के छह गेंदबाज मिलकर भी उनका विकेट हासिल नहीं कर पाए। दूसरी पारी में भारत के खिलाफ ऑस्ट्रेलिया ने छह विकेट पर 312 रन बनाकर पारी घोषित की थी। टीम इंडिया के सामने जीत के लिए 407 रनों का लक्ष्य था, जिसे नामुमकिन माना जा रहा था। जीत तो दूर, ऑस्ट्रेलिया का खेमा चौथे दिन भारत के दो विकेट गिराने के बाद जीत के लिए आश्वस्त था, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के मंसूबों पर चोटिल हनुमा और आर Ashwin ने पानी फेर दिया। हैमस्ट्रिंग इंजरी होने के बाद भी मैदान पर फिजियो की सहायता लेने के बाद खड़े हुए हनुमा ने मैदान नहीं छोड़ा। टीम इंडिया की उम्मीद इस खिलाड़ी पर टिकी थी और एक सौ इकसठ गेंदों पर 23 रनों की पारी खेलकर हनुमा ने अपनी उपयोगिता साबित की। भारतीय टीम ने दो सौ बहत्तर रन पर अपना पांचवा विकेट cheteshwar pujara के रूप में गंवाया था। इसके बाद हनुमा ने Ashwin के साथ मिलकर भारत को 334 रन तक पहुंचाया और कोई विकेट नहीं गिरने दिया। चायकाल से पहले चोटिल हुए हनुमा ने पांचवें दिन आखिरी गेंद फेंके जाने तक खूंटा गाड़े रखा। चोट की वजह से वो चौथा टेस्ट मैच नहीं खेल पाएंगे। आपको बता दें, Hanuma Vihari ने एक सौ इकसठ गेंदों का सामना किया, जिसमें उन्होंने 23 रन बनाए। शुरुआती 118 गेंदों पर उन्होंने केवल सात रन बनाए थे। हनुमा ने अपनी पारी के दौरान चार चौके भी लगाए। Hanuma Vihari चौथे टेस्ट में अवेलेबल नहीं रहेंगे, लेकिन जिस तरीके का प्रदर्शन उन्होंने सिडनी टेस्ट के पांचवें दिन किया है, ये प्रदर्शन लंबे समय तक याद रखा जाएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।